सवधानिक अधिकार है, ये कोई दैविक वरदान नहीं है, ये कोई प्रधान मंत्री साहब का या आपका दिया हुआ महिलाओं को देया का पात्र नहीं है, दैविक और देया और पूजा से जोड़ के मुझे लगता है जो आंदोलन का इतिहास था, उसको भी खत्प करने की को मान, जब मनी मूर पे हमारी महिला निवस्त्र हो रही थी, हमने तब देखी, जब एक रेपिस को बचाने के लिए, जब आप सत्तापक्स वालों को ये मालूम चलता है, कि वोट की राजनिती में जरूवत है, तो हमारी महिला राश्पती, आदर्निय मूर्मु जी को तक में नही बुलाएगे, ये है आपकी नारी वन दुटा, ये है आपकी नारी वन दुटा. Motion moved, I now call upon the members whose names have been received for participation in the discussion. Srimati Ranjit Ranjan. Sir, I don't believe, 10 minutes. धन्यवाद, Sir. 10 minutes. Thank you, Sir. एक महिला होने के नाते मैं आशा करूँगी कि आप 5 minutes आप अपनी तरफ से मुझे देंगे और मैं सत्ता पक्ष को भी कहूँगी कि आज महिलाओं का दिन है, मैं Home Minister सहाब से request करती हूँ कि 5 minutes. आप अपनी तरफ से मुझे दीजेगा, अपनी पार्टी से दीजेगा. अपनी दर्श कराना चाहती हूँ, जिसका नाम आपने दिया है महिला आर्चन का नारिश शक्ति विध्यक. ये नारिश शक्ति विध्यक है, लेकिन अपने नाम दे दिया इसका नारिश शक्ति वंदन विध्यक. मुझे लगता है ये सविधानीक अधिकार है ये कोई दैविक वरदान नहीं है ये कोई प्रधान मंत्री साहब का या आपका दिया हुआ महिलाओं को दिया का पातर नहीं है ये हमारा एक सविधानी का दिकार है आपने इसका नाम दैविक और देया और पूजा से जोड़ के मुझे लगता है जो आंदोलन का इतिहास था उसको भी खत्प करने की कोशिश की है ये एक में महिला होने के नाते बोल रही हूँ वंदना आपके सरकार में महिलाओं की कितनी होती है ये हम सब को मालूम है वंदना हम महिलाओं की सत्ता पक्ष हो या विपक्ष में हो जितनी भी पुरुष मान सिकता है महिलाओं की वंदना इतिहास गवा है कि जब-जब आपको सत्ता पाने की जरुष होती है जब-जब आप विजय की आशा रखते हैं तब आप एक महिला को देवी बनाकर उसकी पूझा करने लगते है वंदना करने लगते हैं लेकिन अंदर में एक पुरुष की जीत और उस की बंदना हमने जंतर मंतर में बैठी उन महिलाओं के रूप में देखी आपकी बंदना आपका महिलाओं का सम्मान जब मनी मुर्पे हमारी महिला निवस्त्र हो रही थी हमने तब देखी आपकी बंदना और आपकी पूज और सम्मान जब एक रेपिस्ट को बचाने के लिए जब आप सत्तापक्स वालों को ये मालूम चलता है कि वोड की राजनिती में जरूरत है तो मैं रिक्वेस्ट करती हूँ, हमें अधिकार चाहिए, दया का पात्र ना महिला कभी थी ना होगी, ये हमारी करुणा है, हमारी मम्ता है कि हम आपको, अपने आपको, आपके सामने द कि हमारे में इतनी करुणा है, हम आज इस नाई सदन में बैटे हुए है, मैं प्रसंशा करती हूँ, बहुत अच्छा है, लविश है, लेकिन एक बात जरूर कहूंगी, जो पूराने सदन है वो घड़े का पानी है, और ये जो नया है, रेफ्रिजरेटर का पानी है, और जंदगी सालों सालों तक हम भूल नहीं पाते हैं, बस इतना फरक है, ये आपको भी सोचना पड़ेगा कि आखिर ये फर्क इस पुराने बिल्डिंग और नए बिल्डिंग में क्यों है, मैं जरूर बोलूंगी कि आप महिलाओं के अधिकार की बात कर रहे हैं, मैं एकवाल जी कि जब इस नई बिल्डिंग का उद्धाटन हुआ, तो हमारी महिला राश्पती आधर्णिय मूर्मु जी को उद्धाटन तक में नहीं बुलाएगी, ये है आपकी नारी वंदना, तेरा साल से हमारा आर्चन, हमारा आधिकार, हमारा सम्मान से हम वंचीत हैं, लेकिन मुझे आपके इस बिल में शैडियान नजर आता है, तेरा साल से राजसभा में हम लोगों ने पारित किया था, और आज आप इसको लेकर आए है, आज आप इसको लेकर आए है, अरे प्लीज, सुनिए है, आज आप इसको लेकर आए है, साड़े नौ साल के बाद, 2014 में आप सत्ता में आए, आपके मैनिफिस्टों में था महिला आच्छन देना है, साड़े नौ साल क्यों लग गए, मेरा पहला सवाल आप से यही है, दूसरा सवाल, महिला आच्छन के लिए, आपको स्पेशल सत्र बुलाने के जुरुत क्यों पड़ गई, प्रचार करना था, जो लाइम लाइट लेने की आदत, आपको हमेशा से रही है, इसमें भी महिला को भी आपने यूज किया है, तीसरा सवाल, आपने कहा, जातिय जनगर्णा और परिसिमन का पेच, जो आपने लगाया है, क्यों लगाया? मैं आप से पूछती हूँ, आपने इसका जवाब दे रहे थे कल, कि अगर हम यह नहीं कहते, तो आप पी आई लेकर सुप्रीम कोर्ट जाते, अरे आप तो वो लोग है, जिन्होंने नोट बंदी लगाने से पहले, किसी से चर्चा भी नहीं की, और 155 लोग लाइनों में मार दिये, तो अभी ऐसी काउंसी बादा है, आप वो लोग है, जो किसान का काना कालून लाने से पहले किसी से नहीं पूछा, साड़े साथ सो किसान शहीद हो गए, लेकिन वो आपकी बादा नहीं बनी, एक साल तक लगातार वो सड़कों में बैठे रहे, मैं आप से सवाल करती हूँ कि फिर महिलाओं के, रिजर्वेशन के, अधिकार में, ये परिसिमन की, ये जंगना की, सीट के, रोटेशन की, जो आपने बादा लगाई है, क्या ये चुनावी एजंडा है, 2024 का, जिस पे आपको सिर्फ और सिर्फ जुन जुना दिखाना है, मैं आप से आपकी नियत और अपने कॉंग्रेस की नियत के बारे में सफाई देना चाहते हूँ, उधारन देना चाहते हूँ, आप महिमा मंडल कर रहे है, कि आप महिला रि धारन देती हूँ, कि 2009 मार्च 2010 में जब UPA2 राज सभा में जब ये बिल पारित हुआ था, यानि सत्ता में आने के एक साल के बाद, यानि कि हमारी मन्शा आने वाले लोग सभा में इसका प्रचार करना नहीं था, 10, 11, 12, 13, 14 में चुनाव था, हम सिर्फ और सिर्फ महिला को स शक्ति कनन करना चाते थे, राजीव गांधी जी ने कहा था, मैं उनके एक इंटर्व्यू कि एक संचीब शब्दों को याद करना चाती हूँ, कि महिलाओं के मामले में जो हिंदुस्तानी पुरुष है, वो डबल स्टेंडर का है, एक तरफ तो वो उच्छे सिहासन में महि किला को बैठाता है, लेकिन दूसरे तरफ जब उसको सम्मान और समानता का अधिकार देने की बारी आती है, तब वो अपना पल्ला खीच लेता है, जैसा कि आपने हमारी राजपती जी के साथ किया, वो भी ट्राइबल, मैं आप से सिर्फ इतना कहना चाहते हूँ, कि देखिए, हम चाहते हैं, कि जाती जंगर्णा, परिसिमन, रोटेशन को दरकिनार करके, आप महिला को आरचन क्यों नहीं देना चाहते हैं, इसका मतलब है, आप पुरुष के हिस्से में से महिलाओं को हिस्सा नहीं देना चाहते हैं, आप परिसिमन करेंगे, सीटे बढ़ाएंगे, उसके बाद आप महिलाओं को एक अलग से हिस्सा देंगे, आखिर क्यों नहीं, आज के हिस्से में आप महिलाओं को हिस्सा देना च मजबूत करने का जो महिला का बिल था वो UPA2 में जो राजसभा में पास हुआ हम चाहते हैं कि ये जो आपने नारी शक्ति का वंदन विधे का नाम दिया है इसको समानता का अधिकार दे हमें वंदना और पूजा नहीं करें इसके साथ मैं आप से जरूर कहूंगी कि हम चाहते हैं कि ये बिल पास हो SCST के साथ OBC महिलाओं को भी अधिकार मिले क्योंकि हमारी और आपकी जैसी महिलाएं संगर्ष करके आई हैं कल भी आ जाएंगी हमें भी संगर्ष करना पड़ता है लेकिन इस राजनीती के फिल्ड में इस मैदान में एक अकीली महिला अगर वो समाज के लिए अच्छा भी करती है लेकिन इस राजनीती के दलदल में उसका अकेले कुदना संगर्ष करना आज भी बहुत जटल है क्योंकि अगर महिला मजबूत है आपके साथ कंदे से कंदा मिला कर चलना चाहती है अपनी राय रखना चाहती है वो जो पूरुश मान सिकता है उसको गवारा नहीं है हम चाहते हैं मैं अपनी पक्ष की महिलाँ से भी कहूंगी कि जब मनिपूर की घटना घटी जब किसी भी रेप की घटना घटती है, जब हमारी पहलवान बच्चियां बैठती है, तो आपका समय समानता का अधिकार दिया है आपने महिलाओं को, ऐसा अधिकार दिया है समानता का अपने महिला मंत्रियों को, कि उनको क्या दिया जाता है, कि एक शब्द भी महिला के अब ये शक्ति हमें आपकी नहीं चाहिए हमें अपना अधिकार चाहिए इसके साथ ही मैं एक कविता का अंश पढ़के अपनी बात को खतम करना चाहूंगी नारी के उपर एक कविता है उतारो मुझे जिस शेतर में सर्फ्षेश कर दिखाऊंगी और उसे अलग दिखने में कुछ अलग करके ही जाऊंगी चाहा नहीं एक अलग नाम की इसी को महान बनाऊंगी नारी हूँ मैं इस युक की नारी की अलग पहचान बनाऊंगी जो सद्यों से देखा तुमने लिप्टी साडी में कोमल तन को घर घर में रहती थी वो पर जान न सके थे उसके मन को जुकी हुई सी नजरे थी वाडी मध्य मदूर सी थी फिर भी तानों की अवाज प्रबल थी हिमत ना थी उफ करने की अब बदल गई है ये पहचान अब बदल गई है ये पहचान नारी की ना साड़ी पड़िभाशा वाणी अभी भी मध्यर मधूर सी पर कुछ कर गुजरने की है प्रबल सी आशा चाहे जो भी मैं बन जाऊं गर्व से नारी ही कहलाऊं मुझे गर्व है कि आज सभापती की चेर में हमारी अलंपियन पीटी उशा जी बैटी है मेरा बश्पन का सपना था जब मैं पूजा में जाती थी और गौड से विश करती थी मुझे राजनितिक व्यक्ति नहीं बनना था कि मुझे पीटी उशा जी की तरह गोल्ड मेडल ले सब महिलाओं को एक जुठ होकर अपने सम्मान और अधिकार के लिए एक होना पड़ेगा यही कहके मैं यतिहासिक दिन है महिलाओं के लिए इसलिए मैं इस बिल का समर्थन करती हूं और चाहती हूं कि ये आपके जोले में पिटारे में चला नहीं जाए और ये जो 2019 का आप आपने जुन जुना पकड़ाया है अगर सही मायने में आप महिलाओं को हग देना चाते है तो कुछ तोर निकालिए और ये पारिसीमन और जंगर्णा से पहले महिलाओं का हग उनके सामने रखिये आपका बहुत-बहुत धन्यवाद थैंक्यू स्री जेगत प्रकाश झालिए.